हेलो एवरीवन, हम जनवरी 2022 के सुजस पत्रिका के अंक को डिस्कस कर रहे हैं। आप सभी को पता है राजस्थान सरकार को तीन वर्ष कंप्लीट हो गए हैं। इन तीन वर्षों में राजस्थान सरकार की क्या उपलब्धियां रहीं उसके बारे में इस अंक में बता रखा है। सबसे पहले जल जीवन मिशन के बारे में। जल जीवन मिशन में ये टारगेट है कि हर घर को नल से कनेक्ट किया जाएगा ताकि नल के थ्रू स्वच्छ पेयजल जो है वो सभी को उपलब्ध कराया जा सके, और इसमें टारगेट रखा है वर्ष 2024 तक। तो इस टारगेट को अचीव करने के लिए राजस्थान सरकार का जो जलदाय विभाग है वो युद्ध स्तर पर यहाँ पर काम कर रहा है। अब यहाँ पर बहुत सारी स्कीम के बारे में बता रखा है। बीसलपुर परियोजना, जिसके थ्रू आप सभी को पता है कि जयपुर को जो भी क्वालिटी वाला जल जो है वो प्रोवाइड करवाने की कोशिश की जा रही है, तो उस प्रोजेक्ट को और अच्छे लेवल पर इम्प्लीमेंट करने की कोशिश की जा रही है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो अदर एरियाज, जैसे कि हमारा राजस्थान का जो वेस्टर्न पार्ट है जहाँ पर जल की अवेलेबिलिटी नहीं है, तो उस एरिया में भी अच्छे से जल की कनेक्टिविटी अच्छे से उपलब्ध हो सके इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। इसके अलावा प्रदेश में उपभोक्ताओं को ऑनलाइन पेयजल कनेक्शन के लिए अक्टूबर 2020 में जलदाय विभाग द्वारा ऑनलाइन ऐप लॉन्च किया गया। इसके थ्रू ये है कि जो भी उपभोक्ता को घर बैठे पानी के कनेक्शन की सुविधा लेनी है वो यहाँ पर बैठ करके ऑनलाइन ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और अनावश्यक रूप से कार्यालयों को जो चक्कर काटने लग-, लगाने पड़ते हैं नल कनेक्शन के लिए, उससे उनको सुविधा निजात मिलेगी और एक तरीके से ऑनलाइन ही उनको यहाँ पर हर सुविधा देने की कोशिश की जा रही है। इस योजना को ये ऑनलाइन ऐप से आवेदन सुविधा जो है वो पहले चरण में जयपुर के जगतपुरा और विद्याधर नगर के क्षेत्र के विद्यार्थियों, विद-, निवासियों के लिए, सॉरी, निवासियों के लिए आरंभ की गई थी। अब ये सुविधा जो है वो संपूर्ण जयपुर में इसको उपलब्ध करवा दिया गया है। ऑनलाइन ऐप जो है वो विभाग द्वारा इस तरीके की स्कीम जो है वो कोशिश की जा रही है कि जल्द ही इसको पूरे प्रदेश में लागू कर दिया जाए। दूसरी सेकंड जो स्कीम है वो रिलेटेड है अल्पसंख्यक वर्ग को लेकर के। यहाँ पर ये बता रखा है कि राजस्थान सरकार जो है वो न सिर्फ अल्पसंख्यक वर्ग, हर सेक्टर, हमारी सोसाइटी का हर सेक्टर, कम्युनिटी का हर सेक्टर जो है उसके लिए सरकार कुछ ना कुछ काम कर रही है। अल्पसंख्यक वर्ग के युवाओं में शिक्षा के प्रसार के लिए आवासीय विद्यालय, छात्रावास, छात्रवृत्ति, स्कूटी वितरण, मदरसों में कंप्यूटर जैसी सुविधाएं सरकार प्रदान कर रही है। इस वर्ग के आर्थिक रूप से कमजोर आय वर्ग के युवाओं को रोजगार से जोड़ने के लिए और शिक्षा के लिए रियायती ब्याज पर ऋण भी उपलब्ध करवाया जा रहा है। इसके साथ में कोशिश की जा रही है कि मुख्यमंत्री निःशुल्क दवा योजना, चिरंजीवी योजना, महात्मा गांधी अंग्रेजी माध्यमिक स्कूल जैसी योजनाओं से अन्य वर्गों के साथ-साथ अल्पसंख्यक समुदाय को भी भरपूर लाभ मिल रहा है। तो अगर क्वेश्चन ये आता है, जैसे कि आरएएस मेंस में आपको मेंस में क्वेश्चन लिखाया जाता है और राइट, राइट डाउन करना है आपको, तो अल्पसंख्यक वर्ग से जो भी स्कीम के बारे में पूछा जाए कि अल्पसंख्यक वर्ग के विकास के लिए राजस्थान सरकार ने कौन-कौन से काम किए हैं, तो ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं वो आपको वहाँ पर राइट डाउन करनी होती हैं।
नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया है कि सहकारिता के थ्रू जो किसान कल्याण है उनके लिए भी यहाँ पर काम किया जा रहा है। आप सभी को पता है देश के करीब दो तिहाई जनसंख्या की आजीविका का मुख्य आधार कृषि एवं कृषि आधारित गतिविधियां हैं। अर्थव्यवस्था में इस क्षेत्र की महत्वपूर्ण भागीदारी है, मतलब कृषि क्षेत्र की अर्थव्यवस्था में महत्वपूर्ण भागीदारी है। देश प्रदेश के विकास के लिए किसानों की खुशहाली बेहद जरूरी है और इसके लिए सहकारिता एक सशक्त माध्यम है। और सहकारिता के क्षेत्र में नीतिगत बदलाव के साथ ही नवाचारों को प्रोत्साहन दे रही है प्रेजेंट टाइम की राजस्थान सरकार। इसमें काम किया जा रहा है कि सहकारिता को कृषि साख, वित्तीय समावेशन, कृषि आदान, सामाजिक सुरक्षा, जवाबदेही एवं पारदर्शिता, भंडारण क्षमता में वृद्धि, सहकारी समितियों को स्वावलंबी बनाने जैसे सात मुख्य आधारों को जोड़कर ये काम किया जा रहा है ताकि स्वामी समावेशी समावेशी विकास की दिशा में एक साथ कई काम किए जा सके। यहाँ पर यह बताया गया है कि बहुत सारी स्कीम लागू करने के लिए, जैसे कि राजस्थान सहकार पोर्टल से पारदर्शिता को बढ़ावा देना, एकीकृत किसान सेवा पोर्टल पोर्टल की शुरुआत, ग्राम सेवा सहकारी समितियों पर ई मित्र केंद्रों की शुरुआत, यूरिया एवं डीएपी का बफर स्टॉक, बायोमेट्रिक प्रणाली से समर्थन मूल्य पर ऑनलाइन खरीद, ऑनलाइन वेयर हाउस ई रिसिप्ट सेवा, नई ग्राम सेवा सहकारी समितियों का गठन, कस्टम हायरिंग सेंटरों की संख्या, सहकारी समितियों में गोदाम निर्माण, पैक्स एवं लैम्प्स को मल्टी सर्विस सेक्टर बनाना जैसी योजनाएं एवं निर्णय लागू कर अधिक से अधिक किसानों को सहकारिता के माध्यम से लाभान्वित करने की कोशिश की जा रही है। राज्य सरकार के उत्तरदायित्व और पारदर्शी व्यवस्था के तहत राज्य सहकार पोर्टल बनाया गया है। एकीकृत प्लेटफॉर्म है जहां पर सहकारिता विभाग के अधिकारी, सहकारी संस्थाएं, आम नागरिक विभाग की विभिन्न महत्वपूर्ण योजनाओं को और अल्पकालीन फसली ऋण आवेदन, न्यूनतम समर्थन मूल्य के लिए आवेदन, न्यूनतम समर्थन मूल्य का भुगतान, नई सहकारी संस्थाओं का पंजीयन, ये सारी चीज़ें जो हैं वो एक ही जगह पर, एक ही पोर्टल पर किए जा रहे हैं। प्रदेश में रबी और खरीफ सीजन की उपजों में बायोमेट्रिक सत्यापन से ऑनलाइन पंजीयन कर किसानों से समर्थन मूल्य पर खरीदने का काम भी किया जा रहा है। सीधे से मतलब ये है कि राजस्थान सरकार जो है वो किसानों के भले के लिए, और सभी को पता है कि अर्थव्यवस्था में जो कृषि है उसका काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल है, इसलिए कृषि को जो उसकी इनकम है, किसानों की इनकम है, उन सभी को बढ़ाने के लिए ये सारे काम यहाँ पर किए जा रहे हैं। अब ये कहाँ पर कितने भंडार हैं, कितने वेयर हाउस हैं, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट नहीं है। आपको सिर्फ इतना पता है कि सहकारिता के माध्यम से किसानों को लाभ पहुँचाने की राजस्थान सरकार कोशिश कर रही है।
यहाँ पर बताया गया है प्रशासन गांवों के संग इस अभियान के तहत जो बेजुबान जानवर हैं उनको मिली राहत। प्रशासन गांवों के संग, प्रशासन शहरों के संग, इसमें क्या काम किया गया था कि बहुत सारे विभागों को एक ही जगह पर बिठा करके किसी भी पर्सन को अगर अलग-अलग विभाग में परेशानी है तो सारे विभागों की समस्या एक ही जगह सोल्व कर दी जाए। और इसमें गांव के संग जो अभियान हुआ उसमें जो भी पशु हैं उनके टीकाकरण के लिए, उपचार के लिए दुर्गम पहाड़ी रेगिस्तानी इलाकों में रहने वाले पशुपालकों तक भी चिकित्सीय सेवाएं जो है इन शिविरों के थ्रू पहुंचाई गई है, ताकि जो बेजुबान जानवर हैं उनको भी सुविधाएं मिल सके। यहाँ पर बता रखा है कि कितने ऊँटों का, कितने भेड़ों का, कितनी गायों का वैक्सीनेशन करवाया गया, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। बस इतना पता होना चाहिए कि प्रशासन गाँव के संग अभियान के तहत एक तरीके से पशुपालकों को भी लाभ पहुंचाने का कोशिश यहाँ पर की गई है। नेक्स्ट, ये जो आर्टिकल है ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका एक एक फैक्ट आपके हर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आपको पता है कि राजस्थान में लोक देवी देवता से रिलेटेड और जो संप्रदाय है उससे रिलेटेड, मीन्स जो भी हमारा कला संस्कृति है उससे रिलेटेड क्वेश्चंस हर एग्जाम में आते हैं। राजस्थान का कोई भी एग्जाम हो उसमें यहाँ से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो ये आर्टिकल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका एक एक फैक्ट आपको ध्यान में रखना है। सबसे पहले तो सिर साटे रुख रहे तो ही सस्तो जान, कि सिर के बदले सिर कट जाने पर भी अगर एक रूख बच जाए, रूख मतलब एक पेड़ बच जाए, तो भी अपने सिर की जो कीमत है उसको आप सस्ता ही जानना। जैव विविधता संरक्षण में विश्नोई समाज का विश्नोई समाज का क्या योगदान रहा है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। तो अगर आप आर एस मेंस के पेपर दे रहे हो और वहां पर अगर आपको ये पूछा जाए कि राजस्थान में जैव विविधता संरक्षण किस तरीके से किया जा रहा है, तो इसमें आप बता सकते हो कि न सिर्फ आज से 600 साल पहले से राजस्थान में इसी तरीके से काम किया जा रहा है कि विश्नोई समाज ने हमेशा यहाँ पर हमारा जैव विविधता, हमारे जंगल, हमारे जो जानवर हैं उन सभी को बचाने के लिए हमेशा इम्पोर्टेंट रोल प्ले किया है। आज से लगभग 600 साल पहले जब राजस्थान में राजनीतिक और धार्मिक अस्थिरता का वातावरण था, जनता मुगलों और अन्य विदेशी आक्रांताओं के शोषण से त्रस्त और दुखी थी। ऐसे समय में राजस्थान समाज को, सॉरी तत्कालीन समाज को सही दिशा देने और उनके प्रबोधन के लिए संत जाम्भोजी का जन्म हुआ चौदह सौ इक्यावन में राजस्थान के नागौर जिला मुख्यालय से लगभग 55 किलोमीटर दूर उत्तर दिशा स्थित राजस्व ग्राम पीपासर में। इंपॉर्टेंट है, डेट भी ध्यान में रखनी है, जिले का नाम भी ध्यान में रखना है और गांव का नाम भी ध्यान में रखना है। कई बार जो है वो दिशा भी पूछ ली जाती है, तो यहाँ पर बता रखा है तो आपको पता होना चाहिए कि नागौर से उत्तर दिशा में। इनकी माता का नाम हंसा हंसा और पिता का नाम लोहड़ता। पूछ लेते हैं जो भी इंपॉर्टेंट हमारे यहाँ पर लोक देवी देवता हुए हैं उनके माता पिता का नाम भी क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आपको पता होना चाहिए कि हंसा और पिता का नाम लोहड़ था।
संत जाम्भोजी ने मानव जीवन और उनके आचरण से जुड़े उनतीस नियम बतलाकर सन चौदह में, सन उस टाइम चौदह था और संवत सॉरी विक्रम संवत चल रहा था पंद्रह ये डिफरेंस क्यों? आप सभी को पता है कि जो सन है वो विक्रम संवत जो है, विक्रम संवत जो है वो सन से सत्तावन साल आगे चलता है। तो जब भी कोई डेट आपको दी जाए, सन अगर आपको दिया गया है ग्रेगोरियन कैलेंडर के अकॉर्डिंग, तो उसमें आप सत्तावन साल जोड़ दो, विक्रम संवत आ जाएगा। आपको क्या करना है, प्रेजेंट टाइम में कौन सा साल चल रहा है, 2022, 2022 सन चल रहा है, तो अब विक्रम संवत कौन सा है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ओके, तो इससे मुझे समझ में आ जाएगा कि आपको समझ में आ गया है कि संवत और सन में क्या डिफरेंस होता है। अब 1542 में जब संवत, संवत 1542 में, देखो इस तरीके से यहाँ पर शो कर रखा है, या क्वेश्चन पूछ लेते हैं इस तरीके से कि सन से रिलेट ना करके आपको संवत पूछ लेंगे कि उस टाइम संवत कौन सा होगा, तो ये डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। तो जाम्भोजी ने चौदह सौ पिचासी सन में और संवत पंद्रह सौ बयालीस संवत में विष्णोई विश्नोई संप्रदाय की स्थापना कर दी। इंपॉर्टेंट फैक्ट है। संत जाम्भोजी की शब्दवाणियों से प्रेरित होकर विश्नोई संप्रदाय ने इन उनतीस नियमों को विश्नोई, बीस नोई, बीस प्लस नोई, ये जो है उनतीस उन्होंने उपदेश दिए थे और इन उनतीस उपदेशों को जो भी विश्नोई संप्रदाय को पालना करने वाले थे उन्होंने इन उनतीस नियमों को अपनाया। इन नियमों में क्या था? जीव जंतुओं के प्रति दया, पालन पोषण, पर्यावरण संरक्षण, ओके, जीव दया पालनी, रूख लीलो नह घाव के प्रति विश्नोई संप्रदाय की प्रतिबद्धता को प्रकट करते हैं। इन नियमों को आज जैव विविधता और पर्यावरण संरक्षण में विशेष महत्व। आज सभी को पता है जो हमारा क्लाइमेट है, जो हमारा पर्यावरण है, वो किस तरीके से परिवर्तित हो रहा है और उसके लिए यहाँ पर अगर आप देखो तो वर्ल्ड लेवल पर बहुत कोशिश भी की जा रही है। तो ये चीज़ें शो करती हैं कि हमारे राजस्थान में तो देखो जैव विविधता और पर्यावरण संरक्षण के लिए कितने प्राचीन समय से काम किया जा रहा है। संत जाम्भोजी की शब्दवाणियों और विचारों को बड़ी गहनता से अध्ययन करने पर यह ज्ञात होता है कि उनतीस नियमों में संसार की हर समस्या का समाधान निहित है। मानव जीवन के लिए, जीव जंतुओं के लिए, हर तरीके से दया दिखाने के लिए इन उनतीस नियमों में बात की गई है। आज से लगभग 570 वर्ष पूर्व विश्नोई संप्रदाय सहित पूर्व संपूर्ण विश्व विश्नोई संप्रदाय सहित संपूर्ण विश्व को बतलाया कि जीवों का पालन पोषण किया जाए और हरे वृक्ष नहीं काटे जाएं। देखो कितनी इंपॉर्टेंट फैक्ट जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं कि पेड़ों की संख्या बढ़ाओ, जंगलों को बढ़ाओ, वो 570 साल पहले ये बात बोल दी गई थी विश्नोई संप्रदाय के द्वारा। संत जाम्भोजी की वाणियों और विचारों को आत्मसात करते हुए आज से लगभग दो सौ वर्ष पूर्व जोधपुर जिला स्थित खिजड़ली गांव में, ये देखो ये शहीद स्मारक है, ठीक है, जोधपुर में खेजड़ली गांव में बना हुआ है। इसकी जो कहानी है वो अब हम पढ़ने वाले हैं, आपको ध्यान में रहेगा, क्वेश्चन पूछा जाता है। तो जोधपुर के खेजड़ली गांव में खेजड़ी वृक्षों की रक्षा के लिए विश्नोई संप्रदाय के तीन सौ तिरसठ लोगों ने अमृता देवी के आह्वान पर उनके नेतृत्व में खेजड़ी वृक्ष से चिपक कर अपने प्राण त्याग दिए थे। इस संबंध में उपलब्ध प्रमाण ये बतलाते हैं कि उस समय जोधपुर प्रांत के तत्कालीन महाराजा अभय सिंह ने किले के निर्माण के लिए चूना पकाने के लिए किले का किले में कुछ काम करवाना था अभय सिंह को, उस टाइम के राजा थे जोधपुर के, उन्होंने जंगल से लकड़ियां काटने के आदेश दिए अपने मंत्री को, और राजा के मंत्री सैनिक जो हैं वो पहुंचते हैं जंगलों में और हरे पेड़ों को काटने लग जाते हैं। अमृता देवी विश्नोई मना करती है कि आप सूखी लकड़ियां ले जाइए, हरे पेड़ों को मत काटिए। वो राजा के सैनिक मानते थोड़ा ना है, वो बोलते हैं कि हम तो यही काटेंगे। तो ये जो अमृता देवी विश्नोई है वो अपनी तीन बेटियों के साथ में और इसके साथ में और भी इनके संप्रदाय के लोग जो हैं वो पेड़ों से चिपक जाते हैं और वो लोग जो हैं वो इनको काट देते हैं। ओके, तब अमृता देवी विश्नोई ने संत जाम्भोजी द्वारा विश्नोई संप्रदाय के बताए गए नियमों और खेजड़ी वृक्ष के धार्मिक महत्व का हवाला देते हुए खेजड़ी वृक्ष नहीं काटने का आग्रह किया, लेकिन उन्होंने ये बोला कि हम तो पेड़ काटेंगे। उन्होंने बार बार मना किया अमृता देवी विश्नोई, लेकिन फिर भी उन्होंने बोला कि हम तो पेड़ काटेंगे। तो वो फिर पेड़ों के चिपक गए और सैनिक ने पहले तो उनको सिर काटे और फिर खेजड़ी वृक्ष काट दिए। तो अमृता देवी विश्नोई ने राजा के मंत्री से कहा कि सिर साटे रुख रहे तो भी सस्तो जान, मतलब सिर कट जाए और वृक्ष बच जाए तो भी समझो कि यह तो सस्ता है। तो अमृता देवी विश्नोई जो है पेड़ों से चिपकरी ही, तीन बेटियां भी उनकी वहां पर पहुंच गई और तीन सौ तिरसठ लोगों ने सिर लोगों के सिर जो है वो खेजड़ी वृक्षों के लिए काट दिए गए और इस तरीके से तीन सौ तिरसठ विश्नोई शहीद हो गए। विश्व इतिहास का यह कदाचित प्रथम क्या था, चिपको आंदोलन रहा होगा। यह हमें बताता है कि हमारे राजस्थान में पर्यावरण संरक्षण के लिए कितने समय पहले से काम हो रहा था। कोविड नाइन्टीन महामारी के बाद में उत्पन्न परिस्थितियां दर्शाती हैं कि पर्यावरण संरक्षण के प्रति हमारी सोच, रवैया और नजरिए को बहुत ही संवेदनशील और सकारात्मक करने की जरूरत है, क्योंकि आधुनिकीकरण के इस दौड़ में मानव ने प्रकृति के बीच में बहुत दूरियां पैदा कर दी हैं और इस दूरियों की वजह से इस तरीके की महामारी जो है वो घटित हो रही है। तो हमें प्रकृति को बचाना होगा। यहाँ पर ये बता रखा है कि पर्यावरण संरक्षण से जुड़ी हमारी सामाजिक चेतना और समझ को व्यापक करते हुए मानव प्रकृति के भावनात्मक संबंधों के तानों बानों को मजबूत करने की जरूरत है, ताकि मानव प्रकृति के और करीब आ जाए और ये जो इशू हैं उनको हम सोल्व कर सकें।
हमारी नैतिक जिम्मेदारी और दृढ़ राजनीतिक इच्छा शक्ति से पर्यावरण स्थिरता को सुनिश्चितता करते हुए जैव विविधता को अक्षुण्ण हमें रखना होगा। हाल ही में जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र संघ की अंतर्राष्ट्रीय पैनल की ओर से जारी छठी जायजा रिपोर्ट, ओके, आईपीसीसी रिपोर्ट 6 नंबर की, उसमें गौर किए जाने की जरूरत है कि जलवायु परिवर्तन से उत्पन्न खतरों को आगाह करते हुए मानव जाति को इसके लिए जिम्मेदार ठहराया है। इस छठे नंबर की रिपोर्ट में बताया है कि मानव ने सब बर्बाद कर दिया है। यह बात सही है। आज हम जिस अविवेक तरीके से, अविवेकपूर्ण तरीके से प्राकृतिक संसाधनों का लगातार दोहन कर रहे हैं, अगर अब भी हम पर्यावरण संरक्षण के लिए संवेदनशील नहीं बने तो भावी पीढ़ियां जब पर्यावरणीय असंतुलन से उत्पन्न विनाशकारी प्रभावों का सामना करेंगी तब वे हमें इसके लिए उत्तरदायी मानेंगी और शायद ही हमें कोई जो है वो इसके लिए माफ कर सके। यहाँ पर नेक्स्ट अगर हम बात करें, नेक्स्ट जो आर्टिकल यहाँ पर बता रखा है वो है सावित्रीबाई फुले से रिलेटेड। इसमें बता रखा है कि भारत की पहली महिला शिक्षक और समाज सुधारक थी सावित्रीबाई फुले। ये भी हमारे इतिहास के पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट आर्टिकल है। इसमें बता रखा है कि सावित्रीबाई फुले जो है वो भारत की प्रथम महिला शिक्षक, समाज सुधारक, शिक्षाविद और कवयित्री थी। सावित्रीबाई फुले ने अपने पति ज्योतिराव फुले के साथ मिलकर के भारत में महिलाओं को शिक्षित करने, महिला महिला अधिकारों को बेहतरीन बनाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भारतीय नारीवाद की जननी और भारत में सामाजिक सुधार आंदोलन की एक महत्वपूर्ण शख्सियत के रूप में सावित्रीबाई फुले को जाना जाता है। उनका जन्म 3 जनवरी 1831 को महाराष्ट्र के सतारा जिले के नाय नाय गांव में हुआ। उनके पिता का नाम खंदोजी नेवसे और माताजी का नाम लक्ष्मीबाई था। उनका विवाह 1840 में केवल 9 साल की उम्र में ज्योतिराव गोविंदराव फुले के साथ में, जिनको ज्योतिबा फुले के नाम से जानते हैं, उनके साथ कर दिया गया। उस समय सावित्री, जिस समय सावित्रीबाई का विवाह हुआ था उस समय उनकी स्कूली शिक्षा भी नहीं हुई थी। विवाह के बाद उनके पति ज्योतिबा फुले ने उन्हें पढ़ाते थे। अब देखो, ये ऐसा बोलते हैं कि जब ज्योतिबा फुले के पिताजी को ये मालूम हुआ कि वो अपनी पत्नी को घर में पढ़ाते हैं तो रूढ़वादिता और समाज के डर से ज्योतिबा फुले दंपति को घर से निकाल दिया गया। बाद में ज्योतिबा फुले ने सावित्रीबाई फुले को पढ़ाना जारी रखा, उनका स्कूल में एक एडमिशन करवा दिया गया और समाज विरोध के बाद में भी उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की। अपने पति से शिक्षा ग्रहण करने के बाद में सावित्रीबाई फुले ने महिला शिक्षा और महिला अधिकारों के लिए जबरदस्त काम किया। सावित्रीबाई फुले भारत के प्रथम कन्या विद्यालय की प्रथम महिला शिक्षक बनी। अछूत बालिकाओं के लिए एक विद्यालय की स्थापना की। नवजात कन्या शिशुओं की हत्या को रोकने के लिए अभियान चलाया। इसके अलावा बालिका शिक्षा के उन्होंने दरवाजे खोल दिए। सावित्रीबाई फुले ने न सिर्फ समाज की कुरीतियों को समाप्त किया बल्कि देश की लड़कियों के लिए शिक्षा के दरवाजे खोलने का भी महत्वपूर्ण काम किया।
यहाँ पर अगर हम बात करें तो ऐसा बोला जाता है कि 3 जनवरी 1848 में पुणे में अपने पति के साथ में मिलकर के विभिन्न जातियों की नौ छात्राओं के साथ मिलकर के एक विद्यालय की स्थापना की। एक वर्ष में ही और पांच विद्यालय जो है उन्होंने खोल दिए। तो आप सोचिए कि 1848 में जब एक महिला का पढ़ना इतना दूभर था तो उस समय बालिका विद्या चल, विद्यालय चलाना कितना मुश्किल रहा होगा। ऐसा बोलते हैं कि अठारह सौ चौवन में काव्या फुले बावन काशी सुबोध रत्नाकर प्रकाशित किया। उन, उनको लिखने का भी शौक था तो ये उनकी बुक पब्लिश हुई। इसके बाद में अगर हम बात करें तो यहाँ पर बताया गया है कि एक प्लेग महामारी उस टाइम फैली थी और अठारह सत्तानवे में जब प्लेग महामारी फैली तो सावित्रीबाई फुले जो है वो मरीजों की उस समय सेवा करती थी। तो प्लेग रोग से पीड़ित एक बच्चे की सेवा में लगे रहने के कारण उनको भी प्लेग हो गया और 10 मार्च अठारह सत्तानवे को छियासठ वर्ष की उम्र में उनकी असामयिक मृत्यु हो गई। तो सावित्रीबाई फुले का जो आर्टिकल है वो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पर नरेगा को लेकर के बता रखा है कि राजस्थान में क्या किया जा रहा है कि नरेगा को साथ में लेकर के, मनरेगा जो स्कीम है उसका यूज़ करके लोगों को यहाँ पर रोजगार भी दिया जाता है और गांव क्षेत्रों में कोशिश की जाती है कि तालाब खुदाई, चेक डैम, जोहड़, टांका, नाड़ी, फार्म पोंड, ये सारी जो चीज़ें हैं इनका जीर्णोद्धार, नई चीज़ों का निर्माण, ये सब किया जा रहा है ताकि आषाढ़ माह में आसमान से जो बरसने वाले अमृत है उसको सहेजने के लिए राजस्थान सरकार जो है कटिबद्ध है ताकि पानी को हम सेव कर सकें और उस फिर पानी का यूज़ किया जा सके। ये यहाँ पर पिक्चर के थ्रू आप देखिए, इस पानी का यूज आप कृषि कार्यों में, पशुपालन के लिए और अपने दैनिक कार्यों के लिए फिर इस पानी का यूज़ किया जाता है। यहाँ पर बता रखा है पातोला महादेव के बारे में। भीलवाड़ा शहर के निकट जो है वो भौगोलिक विरासत और ज्ञान को प्रत्यक्ष करता हुआ भौगोलिक परिघटनाओं को दर्शाता पर्यटन स्थल है पातोला महादेव। ओके, भीलवाड़ा के लगभग यहाँ पर पूरा अक्षांश देशांतर पूरा बता रखा है कि इस देशांत, इस अक्षांश पर और इस देशांतर के मिलन बिंदु पर ये जो पातोला महादेव है वो सिचुएटेड है। यहाँ पर ये जो पातोला महादेव है वहीं पर गार्नेट भंडार है, मतलब यहाँ पर बहुत बड़े बड़े विशाल भंडार हैं पूर्व बनेड़ा आग्नेय शैल समूह के। ओके, और इन गार्नेट आभूषणों का आभूषणों में प्रयुक्त किए जाने वाला एक मूल्यवान पत्थर है जो कि लाल रंग का होने के कारण रक्तमणि भी कहलाता है, इसको तांबड़ा भी बोलते हैं। ओके, नेक्स्ट यहाँ पर मरु वार्निश जो है, यहाँ की जो शिलाएं हैं वहाँ पर टूट फूट के कारण लोह ऑक्साइड और सिलिका की राह लाल व भूरे रंग की कोटिंग देखी जाती है यहाँ की चट्टानों पर, जिसको मरु वार्निश कहते हैं, डेजर्ट वार्निश। इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये आपको पता होना चाहिए। ओके, फिर छिपरिका क्या होता है?
कि जो इस यहाँ की जो चट्टानें हैं वो कोमल होंगी तो पानी के साथ में टूट जाती हैं, तो टूटने के कारण यहाँ पर सीढ़ी जैसी जो संरचना बन जाती है जिसको छिपरिका बोलते हैं। और यहाँ पर ट्रैकिंग, पहाड़ है तो युवा जो है वो ट्रैकिंग के लिए भी यहाँ पर आते हैं। ये देखो पिक्चर के थ्रू शो कर रखा है। अब यहाँ पर किन्नू, श्री गंगानगर का जो किन्नू है उसको बांग्लादेश तक निर्यात किया जा रहा है, ये यहाँ पर बता रखा है। मतलब राजस्थान से जो भी उत्पाद है उनको विदेश तक भेजने की व्यवस्था की जा रही है। यहाँ पर किन्नू के गुण बता रखे हैं कि अन्य खट्टे फलों की तुलना में किन्नू में लगभग ढाई गुना अधिक कैल्शियम होता है। नियमित अगर आप इसका सेवन करते हो तो आपकी हड्डियां मजबूत होती हैं। इसके सूखे छिलकों का उपयोग कॉस्मेटिक उत्पादों में किया जाता है। इसके अलावा किन्नू का सेवन आंतों को मजबूत और ये सारी चीज़ें यहाँ पर बता रखा है कि किस तरीके से इंपॉर्टेंट है। पोटेशियम होता है, हाई और लो ब्लड प्रेशर को ये नियंत्रित करता है। ओके, पता होना चाहिए भाई किन्नू यूज़ कर लेना इस टाइम। ओके, तो यहाँ पर बता रखा है और पोस्ट कार्ड के बारे में यहाँ बता रखा है। फिर है ये इंपॉर्टेंट है, जालोर का दो सौ सत्तासी स्तंभों का और एक सौ उनसठ गुंबदों वाला तोपखाना। यहाँ पर अगर हम बात करें तो जालोर नगरी में परमार राजा भोज ने अपने शासनकाल में आठवीं शताब्दी के मध्य एक संस्कृत पाठशाला का निर्माण करवाया था। बाद में राठौड़ शासनकाल में इसको तोप यहाँ पर रखी जाती थी तो उसको तोप खाना बोला जाता है। ओके, तो ये थोड़ा सा व्यू कर लो आप इसको, ये इसके बारे में बता रखा है। और सबसे लास्ट में यहाँ पर बता रखा है उड़ान योजना के बारे में। उड़ान योजना के रिलेटेड कुछ फैक्ट बता रखे हैं कि सपनों की उड़ान के लिए, नारी के स्वाभिमान के लिए निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन वितरण योजना है उड़ान योजना। ओके, यहाँ पर फैक्ट है। और ये हो जाती है हमारी सुजस कंप्लीट जनवरी 2022 की। इसके जो स्टार्टिंग पार्ट है उसको हमने दो वीडियोस में, दो पार्ट में कवर कर रखा है और Volcano RAS Academy पर वो वीडियो आपको अवेलेबल है, आप जाकर के उनको व्यू कर सकते हो, स्टडी कर सकते हो। इस ये जो सुजस पत्रिका है इसकी पीडीएफ जो है वो Telegram channel पर अवेलेबल है, आप Telegram channel पर भी उड़, जुड़ सकते हो, उड़ नहीं सकते, जुड़ सकते हो। ओके, Volcano RAS Academy के नाम से ही Telegram channel है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel का लिंक दिया हुआ है। अगर आप यहाँ तक आए हो, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। आप हमारे अदर वीडियोस राजस्थान से रिलेटेड, हमारा जो हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक जो हमारा सिलेबस है, उसके वीडियोस भी हमने अपलोड कर रखे हैं। मेवाड़, मारवाड़ जो उसकी मैराथन हमने अपलोड कर रखी है ताकि अच्छे से आप अपने एग्जाम के टाइम में हर चीज़ को रिवाइज कर सकें। आप जा कर के एक बार व्यू कर सकते हो और अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक आप कर सकते हो। ये जो पिक्चर है वो सुश्री अवनी लेखरा, लेखरा अंतर्राष्ट्रीय खिलाड़ी, आप सभी को पता है पैरा ओलंपिक गेम में अभी 2021 में टोक्यो में जो पैरा ओलंपिक गेम हुए, आप सभी को पता है पैरा ओलंपिक गेम पता है ना, ओलंपिक के बाद में पैरा ओलंपिक गेम, जो भी हमारे पर्स, ऐसे पर्सन जो इस तरीके से मतलब नॉर्मल खिलाड़ियों की तरह पार्टिसिपेट नहीं कर पाते, उनके कुछ प्रॉब्लम है, तो उनके लिए पैरा ओलंपिक्स गेम, ताकि समाज के जो मुख्य धारा है उसमें उनको भी जोड़ा जा सके। तो इस पैरा ओलंपिक गेम में अवनी लेखरा ने दो मेडल जो है वो हमारे इंडिया के लिए और हमारे राजस्थान के लिए वो लेकर के आई थी पैरा ओलंपिक गेम में। 2020 में ओलंपिक्स और पैरा ओलंपिक्स गेम होने वाले थे, लेकिन कोविड की वजह से फिर उनको वन ईयर एक्सटेंड कर दिया गया था। Okay okay, thank you.